तो हम ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। सबसे पहले तो हम समझेंगे प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स को, और जो ग्यारहवीं क्लास में आपने पढ़ा हुआ वैसा बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा सा अलग है ये, ठीक है। तो सबसे पहले प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, और मैंने देखो यहाँ पे क्या लिखा है, साथ के साथ बेड डेट्स भी लिखा है, यानी दोनों जब एक साथ होगा तब की मैं बात कर रहा हूँ, बेड डेट्स भी हो और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स भी हो। अगर simple provision for doubtful debts होता है या फिर सिर्फ बेड डेट्स होता है तब तो कोई समस्या वाली बात ही नहीं है, वो तो हम कर लेते हैं। लेकिन जब दोनों दे देता है तो प्रॉब्लम होता है। आप ध्यान से देखिएगा, केसेस को देखते जाइएगा, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। और एग्जामिनर पता है जो हमारा रिटायरमेंट चैप्टर है ना, रिटायरमेंट के अंदर हम क्वेश्चन अभी तक देखोगे तो मैं भी क्वेश्चन प्रैक्टिस किस चीज़ की करवा रहा हूँ आपको, आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा रहा हूँ नॉर्मली देखा जाए तो आ, लेजर की, जर्नल एंट्री का तो एक भी नहीं करा, लेकिन एग्जामिनर एग्जाम में लेजर की जगह पे कई बार क्या दे देता है, जर्नल, ठीक है ना, क्या दे देता है, जर्नल। तो हम जर्नल की भी प्रैक्टिस करनी है हमें, कैसे करेंगे वो देखेंगे हम थोड़ी बाद में देखेंगे। पहले हम लेजर एक बार परफेक्ट हो जाए तो जर्नल भी हो जाएगा। ये बैलेंस शीट है। देखिए यहाँ पे मान लेते हैं, सपोज करो मैंने डेटर लिखा और डेटर मान लेते हैं कि एक लाख रुपए लिखा है, ठीक है। अब प्रोविजन की मैं बात करूं तो दो कंडीशन हो सकता है, या तो प्रोविजन आपको adjustment में देगा, ठीक है, या पहले से माइनस करके दे रखा हो, ठीक है, ये हो सकता है ना, आपने देखा होगा क्वेश्चन पहले से ही माइनस है कुछ और फिर adjustment में भी है, दोनों चीजें होती है। तो पहले से जब माइनस करके देता है ना, जैसे मान लो मैंने यहां से माइनस कर दिया, सपोज करो पांच हजार रुपए लेस कर दिया मैंने पांच हजार रुपए, तो सबसे पहले आप इस बात को ध्यान रखिए कि इस प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स को दिखाने के हमारे पास दो ऑप्शन अवेलेबल है, या तो मैं यहां पे माइनस कर दूं या यहां पे लिख दूं प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट पांच हजार, दोनों में कोई फर्क नहीं है, इस बात को आपको समझना है। या तो मैं क्या करूं, यहां से माइनस करके दिखा दूं, या फिर मैं इसे कहां दिखा दूं, लाइबिलिटी साइड। क्या दोनों में कोई फर्क है? नहीं है। दोनों आंसर हमारा क्या माना जाएगा, हंड्रेड परसेंट करेक्ट माना जाएगा, कोई चेंजेस नहीं है इसमें। अल्टीमेटली आप देखोगे, मैं नेट बैलेंसिंग फिगर अगर आपसे पूछता हूं तो आप बोलोगे सर वही पिचानवे है, क्योंकि जब माइनस करोगे तो अल्टीमेटली रिजल्ट क्या आएगा, पिचानवे, और बाद में पहले भी क्या आ रहा था, अगर यहां माइनस करूंगा तो पिचानवे है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स का मतलब, इसका मतलब होता है, और ये हमारा इस साल का भी हो सकता है और पुराना भी हो सकता है, और इसका मतलब होता है अंदाजा।
ये होता है हमारा अंदाजा कि इतने रुपए हमारे डूब सकते हैं, इतने रुपए डूब सकते हैं। जब ये हमने क्रिएट किया होगा तो इसे हमने क्या करा होगा, खर्चा मान लिया होगा और प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट कर दिया होगा। सिंपल सी बात है जो कि हमने करा हुआ है। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा, अगर मैं यहां पे नीचे देता हूं प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, तो बैलेंस शीट के अगर नीचे कोई चीजें मिल जाती है ना हमें, तो हम इसको एक बहुत ही सिंपल से नाम से बुलाते हैं। किस नाम से? adjustment के नाम से। मान लो मैंने यहां पे आपको दिया दस परसेंट, तो इसका ट्रीटमेंट क्या होगा बताइए? अगर मैं दस परसेंट देता हूं तो आप क्या करेंगे, इसके ऊपर कितना निकालेंगे, दस परसेंट दस हजार। फिर आप चेक करेंगे कहीं पहले से तो हमने कोई प्रोविजन नहीं बना रखा है। अगर हमने पहले से ही प्रोविजन क्रिएट किया हुआ है, कितना क्रिएट किया हुआ है, पांच हजार, और हमें टोटल कितना बनाना है, दस हजार। टोटल कितने बनाने हमें, दस हजार। मींस अब और प्रोविजन कितना इसमें जोड़ दे जो कि हमारे जो इच्छा है वो पूरी हो जाए। पांच हजार और इसमें क्या कर दें हम, ऐड ऑन कर दें। समझ रहे हो बात को? इसमें पांच हजार रुपए और ऐड कर देंगे तो हमारा पूरा हो जाएगा। तो ये वाले क्वेश्चन तो हमने देखा हुआ है। इसका ट्रीटमेंट क्या होता है पता है? रिवैल्यूएशन में चले जाते हैं और रिवैल्यूएशन के टू साइड में लिख देते हैं कितने रुपए से, दस हजार लिखेंगे या पांच हजार? पांच हजार लिखेंगे क्योंकि पांच तो पहले से ही है। पांच और बनाएंगे तो कितना लिखना है हमें, सिर्फ पांच हजार लिखना है। इस यहां तक में तो कोई दिक्कत नहीं है, ये तो पुरानी चीजें हैं जो आपने देखी हुई है, यहां तक में कोई दिक्कत क्या नहीं है। अब लेकिन समस्या पता है कब आ जाता है, जब आपको नीचे क्या दे दे, बेड डेट्स, ठीक है ना। अब मैं यहां पे केस बनाता जाता हूं और उसका आंसर आपसे पूछता जाऊंगा, बस आपने बना बताना है। मान लेते हैं मैंने केस नंबर वन लिखा कि मेरा बेड डेट्स है, सिर्फ बेड डेट्स है मेरा, मान लेते हैं चार हजार। अब बताइए इसका मतलब मेरा नुकसान बेड डेट्स का मतलब हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि मेरा चार हजार डूब गया है। प्रोविजन का मतलब क्या है, अंदाजा है कि मेरे पांच हजार डूब सकते हैं। आपने अंदाजा कितने का लगाया था और डूबा कितने का, चार हजार का। तो स्टिल एक हजार रुपए आपके पास है, तो ये आपका फायदा हो गया ना, क्योंकि आपने पांच हजार रुपए का नुकसान सोच के चला था और नुकसान ही हुआ चार का, तो इसका मतलब सोचोगे एक हजार तो बच गए। यही कॉन्सेप्ट आता है ना हमारे माइंड के अंदर, एक हजार बच गए। तो अगर यहां पे देता है ना आपको बेड डेट्स, और बेड डेट्स कितना देता है, चार हजार रुपए, और बोलता है कि हमें अब प्रोविजन की जरूरत नहीं है, तो इस सिचुएशन में इस चार हजार रुपए का कोई भी लेजर ट्रीटमेंट नहीं होगा। सर लेजर ट्रीटमेंट का मतलब इस चार हजार रुपए को ना तो रिवैल्यूएशन में दिखाएंगे, क्यों नहीं दिखाएंगे? क्योंकि ये नुकसान के लिए तो हमने पहले से ही नुकसान मान के बैठे हुए थे, है ना। क्योंकि ये हम क्या सोच रहे हैं, पांच डूबेगा, आप पहले से नुकसान मान रखा है आपने, और ये चार डूबा, तो इसी के लिए तो, इसी नुकसान के लिए तो आपने ये तैयारी करी थी।
अब मान लो ये भी मैं नुकसान दिखा दूं और ये भी दिखा दूं तो नुकसान डबलिंग नहीं हो गया फिर नौ हजार। हमें क्या करना होता है, हमें सही से एक्यूरेट adjustment करना है। तो अगर सपोज करो पांच चार हजार रुपए है तो इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है। क्यों नहीं है सर ट्रीटमेंट? क्योंकि पहले से तो हमने पांच बना रखा है। किस में ट्रीटमेंट नहीं है? लेजर में। लेकिन जर्नल होगा, बिल्कुल होगा, क्योंकि ये खत्म हो जाएगा। खत्म होगा ही नहीं होगा, और ये वाला आ गया हमारा, है ना। जब ये हमारा पार्ट खत्म होगा ना तो ये क्या है, क्रेडिटर, मतलब लाइबिलिटी साइड में है। जब खत्म करेंगे तो क्या करेंगे, इसे डेबिट कर देना चाहिए या क्रेडिट करना चाहिए? ध्यान से सोचना, ये है लाइबिलिटी, लाइबिलिटी मतलब ये क्रेडिट है, और क्रेडिट वाले आइटम को माइनस करना है। क्रेडिट वाले आइटम को खत्म करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा, सिंपल सी रूल, ठीक है ना। तो जर्नल एंट्री पता है क्या ड्राइव हो जाएगा, provision for doubtful debts account debit to bad debts. क्या हो जाएगा, टू बैड डेट्स। अभी हम जर्नल के ऊपर नहीं जा रहे फिलहाल, पहले हमारा सारा फोकस रहेगा लेजर के ऊपर, फिर लेजर के बाद हम अलग से एक क्लास के अंदर जर्नल की बात करेंगे। एक साथ मैं मिक्स नहीं करना चाहता, ज्यादा बर्डन नहीं डालना चाहता। तो पहले बताओ इसकी कोई लेजर ट्रांसफर होगा क्या? कुछ नहीं होगा। लेकिन इसकी जगह पे अगर मैं करूं पांच हजार रुपए, तो क्या इसका कोई ट्रीटमेंट होगा क्या? जी इसका भी नहीं होगा। हमारी तैयारी तो पांच की थी और पांच ही डूबे, तो क्या इसका कोई ट्रीटमेंट होगा? नहीं होगा। अगेन मैं बात करता हूं कि अगर मान लो ये छह हजार हो जाता है तब अब टेंशन है, क्योंकि तैयारी कितने की कर रखी थी आपने, पांच, और डूब कितने गए, तो अब एक हजार रुपए आपको क्या करना होगा और लॉस बुक करना पड़ेगा। तो अब रिवैल्यूएशन के अंदर इस वाले केस में एक हजार रुपए आ जाएगा, और डेटर से भी हमारा माइनस हो जाएगा, पता है कितना, पूरे छह हजार रुपए। पहले केस में बताइए डेटर में से कितना माइनस होगा, पहले केस में तो चार हजार ये भी माइनस हो जाएगा, और ये बचा मेरा कितना, एक हजार, और डेटर से भी चार हजार माइनस करो जी, ये होगा पहला केस का आंसर। तो रिवैल्यूएशन से कनेक्टेड नहीं है, लेकिन बैलेंस शीट के अंदर तो ट्रीटमेंट दिखाओगे ना, क्योंकि पांच बनाया था, पांच में से चार का नुकसान है, तो अब आपके पास एक्स्ट्रा बना रखा है प्रोविजन कितना आपने, एक हजार। मैं पहले केस की बात कर रहा हूं, ठीक है ना। एक हजार यहां बच गया प्रोविजन में, और बैड डेट जितने चार हुए वो डेटर क्या हो गया, एक्चुअल मायने में कम हो गया, क्योंकि हमने डेटर से तो माइनस नहीं किया था। समझे बात। दूसरे केस में क्या होगा, यहां से पांच हजार माइनस करके प्रोविजन कितना बचेगा, जीरो, और यहां से कितना माइनस हो जाएगा, पांच हजार। तीसरे केस में क्या होगा, यहां से पूरे पांच हजार ये जीरो, और यहां माइनस कितना होगा, छह हजार। एक हजार रुपए का फर्क आ रहा है ना, एक हजार अब चला जाएगा रिवैल्यूएशन में। पहले ये समझिए केस, समझ में आया? कम हो जाए तो क्या हो, बराबर हो जाए तो क्या हो, और ज्यादा हो जाए तो क्या हो। जब आपको adjustment में बैड डेट्स दे रखा होता है तो आप हमेशा देखना, कभी भी एग्जामिनर ना ऐसा नहीं करेगा कि यहां से बैड डेट्स माइनस करके दिखाए, करेगा ही नहीं।
क्योंकि बैड डेट्स का मतलब तो डूब गया भाई, क्यों अलग से दिखा रहे हो, उसे माइनस करके नेट डेटर दिखाओ ना यहाँ पे। हमेशा क्या माइनस करता है यहाँ से, वो पीएफडी, जिस पीएफडी को हम इधर भी लिख सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक? पहले केस में कोई डाउट नहीं डाउट।
नहीं।
अब दूसरा केस हम मान के चलते हैं, केस नंबर टू यानी सिचुएशन टू हो सकता है हमारा, जहाँ पे दोनों एस्पेक्ट हो, हमारा प्रोविजन भी हो और बैड डेट्स भी हो। ठीक है, चलो मैं एक अपनी तसल्ली के लिए पूछ लेता हूँ। मान लो मैंने बोला कि मेरा बैड डेट्स आठ हजार रुपए हुआ, अब क्या करें?
पाँच हज़ार वहाँ से माइनस।
पाँच हजार का प्रोविजन खत्म हो जाएगा और
आठ हज़ार का वहाँ से
आठ हजार यहाँ से माइनस कर देंगे, तीन हजार रिवैल्यूएशन में।
तीन हज़ार
लेकिन, लेकिन अगर मान लो आपके बैलेंस शीट ऐसे कुछ चल रहा हो और यहाँ डेटर लिखा हो एक लाख और पहले से पीएफडी माइनस कर रखा हो इसने पाँच हजार, ठीक है, और मैंने बोला कि आठ हजार का बैड डेट्स हुआ है, तो अब क्या करेंगे? तीन हजार और माइनस करो, या जब नए वाले बैलेंस शीट बनाएँगे तो वहाँ पे प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स का नामो निशानी हटा देंगे क्योंकि बचा ही नहीं है।
हम्म।
सीधा किस नाम से माइनस करेंगे? बैड डेट्स के नाम से। समझ रहे हो बात को? क्लियर हो रहा है ना ये बात यहाँ तक? तो वहाँ पे बैड डेट्स के यानी जितना प्रोविजन। लेकिन अगर मान लो हमने पहले से पीएफडी कर रखा है कितना, पाँच हजार, मान लो चार होता है तो, तो जी पीएफडी को एक रहने देंगे नए वाले बैलेंस शीट में, और नया नाम किसके नाम से आ जाएगा? बैड डेब्ट्स कितने से?
चार हज़ार।
सही तरीका ये है। बच्चे क्या करते हैं, पीएफडी लिखा देते हैं एक हजार रुपये खत्म कहानी, या फिर पीएफडी एक ही हजार दिखा देते हैं, बैड डेट्स को रिकॉर्ड नहीं करते, वो गलत है। समझ में आ रही बात? अगर मान लो ये वाला केस हो तो पीएफडी यहाँ पे आएगा क्या?
नहीं।
नहीं आएगा, क्योंकि पाँच था। देखो तीसरे केस में पाँच तो पहले से बना रखा है और बैड डेट्स कितना हुआ पाँच, पीएफडी नहीं आएगा। पीएफडी का नाम बदल के क्या आ जाएगा? बैड डेट सीधा पाँच हो जाएगा। समझ रहे हो? लेकिन अगर ये वाला केस हुआ तो अगेन पीएफडी तो आएगा नहीं, सीधा क्या आएगा? बैड डेट्स पूरे छह हजार रुपए। ठीक है ना? यहाँ से इस वाले केस में हमारा रिवैल्यूएशन से कोई ताल्लुक है क्या? इस वाले केस में कोई रिवैल्यूएशन से ताल्लुक है क्या? इस वाले केस में है, कितने रुपए? एक हजार, और इस वाले केस में तीन हजार रुपए ताल्लुक। ठीक है, केस नंबर टू देखते हैं। केस नंबर टू में अगर देखा जाए ना, तो केस नंबर टू के अंदर अगर मैं मान के चलूं तो मान लेते हैं मेरा बैड डेट्स चार हजार, ठीक है, एंड प्रोविजन टेन परसेंट सपोज करो। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, लेकिन कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, समझ जाओगे तो क्या कॉम्प्लिकेटेड है। ठीक है, पहले वाले केस का आपका समझ में आ गया, मैं इसको यहाँ से मिटा दूं, कोई दिक्कत तो नहीं है, समझाना ही तो है। उसके बाद फिर एक साथ ही आप नोट कर लेना, नहीं तो सारी वीडियो तो है ही है, उसको आराम से देख देख के स्टेप बाय स्टेप आप क्या करना, नोट कर लेना, ठीक है ना। चलिए अब फिर से वही पुरानी सिचुएशन पे आ गए। ये वाला केस मैं डन कर चुका हूँ और यहाँ से मैंने हटा दिया क्योंकि आपको ये समझ में आ गया। आप आराम से पॉज करके इसको नोट कर लीजिएगा, जो मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। बैड डेट्स चार हजार है, प्रोविजन कितना है, दस परसेंट है। तो बैड डेट्स कितना है, चार हजार। तो हमारे पास पुराना पांच हजार रुपये पड़ा हुआ था। तो सबसे पहले बैड डेट्स की कोई एंट्री क्या रिवैल्यूएशन से ताल्लुकात है, पहले अलग अलग सोचना आप, पहले इसको यहां तक सोचो। चार हजार रुपए है बैड डेट्स, तो हमारा पीएफडी पांच तो बना ही रखा था, तो क्या इस चार हजार रुपए में कोई ज्यादा और भी मुझे दिखाना है क्या रिवैल्यूएशन में? नहीं दिखाना, इसका तो मतलब ही नहीं बनता। यानी सिंपल सी बात है कि मेरा पीएफडी कम हो जाएगा, पीएफडी खत्म हो जाएगा, यूज हो गया मेरा पीएफडी। कितना यूज कर लिया आपने, चार हजार यूज कर लिया, और यहां से आप चार हजार रुपए क्या करोगे, माइनस कर दोगे, ये बच जाएगा नाइन्टी सिक्स। ये कितने बच जाएंगे हमारे, नाइन्टी सिक्स बच जाएंगे। यहां तक कोई डाउट क्या? नहीं ना? यहां तक बताइए कोई डाउट। अब बोलता है कि आपको प्रोविजन क्रिएट करना है टेन परसेंट। तो प्रोविजन पता है किस पे क्रिएट होता है, जो डेटर में से बैड डेट्स माइनस हो जाता है ना, उसके ऊपर प्रोविजन क्रिएट करते हैं। प्रोविजन कितना क्रिएट करना है, दस परसेंट।
टेन परसेंट।
और जब बोलेगा ना दस परसेंट क्रिएट करना है तो हमेशा याद रखना ये पता है क्या रहेगा, टोटल, पुराना नया मिला के। पुराना है क्या हमारे पास?
हाँ, वन थाउजेंड।
पुराना है ना वन थाउजेंड। दस परसेंट बनाते हैं तो कितना बनना चाहिए, नाइन्टी सिक्स। क्या है, हमें नया बनाना है या टोटल, जिसमें से पहले कितना है, तो और कितना बनाना चाहिए, तो मुझे और एटी सिक्स हंड्रेड बनाना चाहिए।
टोटल। थाउजेंड। Eighty six hundred.
और इस वाले एटी सिक्स एक्स्ट्रा तो एटी सिक्स ही बनाए ना, ये रिवैल्यूएशन में ले जाएंगे। यहां पे रिवैल्यूएशन में क्या जाएगा, क्योंकि चार हजार तो जा नहीं सकता, और हम अगर टेन परसेंट बनाते हैं तो कितना बन रहा है, छियानवे सौ। और ये छियानवे सौ नाइन्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज क्या है हमारा टोटल है। अब चेक करो कहीं पुराना तो नहीं बचा हुआ हमारे पास, एक हजार बचा हुआ है जी पुराना यहां पे, तो हमें एक हजार बचा हुआ है, टोटल बनाना नाइन्टी सिक्स है, तो इसका मतलब सिंपल सा है कि हमें कितना और बना लेना चाहिए, एटी सिक्स हंड्रेड बना लेना चाहिए।
Eighty six hundred.
अब एटी सिक्स चला जाएगा रिवैल्यूएशन में, क्योंकि लॉस जो है, न्यू लॉस जो हम डालना चाहते हैं वो तो एटी सिक्स ही है ना, समझ रहे हो ना। अब देखो दूसरा, सपोज करो मैं दस परसेंट की जगह पर लिखता फाइव परसेंट, मुझे जवाब देना, ठीक है, लिखता मैं कितना, तो फाइव परसेंट का मतलब फाइव परसेंट टोटल है, अगला पिछला जोड़ के, या फ्रेश है फाइव परसेंट, हमेशा ये टोटल के बारे में बोलेगा।
Total है।
तो अगर मैं फाइव परसेंट बनाऊंगा तो इसका फाइव परसेंट बनेगा, तो इसका फाइव परसेंट क्या होगा, अड़तालीस सौ। अब आपसे मुझे जवाब चाहिए कि अड़तालीस सौ रुपए है, हमें रिवैल्यूएशन में कितना ले जाना है,
Thirty eight hundred.
थर्टी एट। कित आ कैसे रहा है, यही तो मैं सुनना चाहता था आप लोगों से, क्योंकि हमें टोटल चाहिए। क्या आपके पास पुराने प्रोविजन है? क्योंकि बैड डेट्स माइनस करने के बाद अभी भी आपके पास बचा हुआ है, बचा हुआ है हमारे पास कितना? 1000 बचा हुआ है ना, और आपको टोटल कितना बनाना है? टोटल 4800 चाहिए और 1000 पहले से आपके पास है, तो आप कितनी कमाई और करना चाहोगे, कितने का इंतजाम करोगे? टोटल 4800 रुपए का इंतजाम करना है। मान लो कोई फंक्शन करना है आपको, बर्थडे पार्टी करना है, 4800 रुपए खर्चा होगा और 1000 जेब में, कितना मांगने जाओगे कहीं से और? 3800 का तो इंतजाम करोगे, तो 3800 इसलिए मैं बोल रहा हूं। समझ में आई बात आपको? 10% में कितना चाहिए था? 9600। पॉकेट में कितना पड़ा हुआ था? 1000। तो इसलिए मैंने कितना बोला था इंतजाम करना है? 8600। तो इस वाले केस में 10% में आंसर क्या था हमारा, और 5% में आपने बोला 3800। ये दोनों पहुंच जाएगा कहां पे हमारा? रिवैल्यूएशन में। अब भी किसी को डाउट है तो बताइए, क्लियर है? क्या इस 4000 का कुछ करेंगे? कुछ नहीं करना इसका तो, इसका तो कुछ नहीं होगा, ये तो डेटर में से माइनस हो गया, बात खत्म। केस नंबर और देखते हैं आगे, केस नंबर 3। मान लेते हैं अगर हमारा बैड डेट्स सपोज करो ये हो 5000 एंड प्रोविजन, इसका जवाब चाहिए मुझे। बैड डेट्स कितना है? मैं पुराने वाला सारा इरेज कर रहा हूं, ठीक है ना। वैसे तो मुझे अलग अलग करना चाहिए, लेकिन वीडियो है तो उसमें कोई दिक्कत है नहीं, तो मैं पुराने वाला क्या कर रहा हूं, मिटा रहा हूं। सब कुछ बिल्कुल फ्रेश, नया दिमाग चलाना है आपने। कितना बैड डेट्स? पहले से तैयारी है? कितने की है? कुछ नहीं बचा। क्वेश्चन क्या बोलता है? टोटल कितना बना लो? तो भाई बैड डेट्स हो गया, तो पहले तो बैड डेट्स माइनस करो। सबसे पहले तो जो बेकार का है उसे माइनस कर दो, और 10% बनाना है, हाँ अच्छा, अब कितना बनाना है? 10%, 10% इसका।
Ninety five hundred.
अब 9500 टोटल इंतजाम करना है, पहले है ही नहीं तो पूरा ही करना पड़ेगा भाई इंतजाम। ये सारे रिवोल्यूशन में पहुंच जाएगा, समझ रहे हो बात? ये सारा ही रिवोल्यूशन में जाएगा, हमारा नुकसान है। कोई दिक्कत है यहां तक? नहीं। सपोज करो कि मैं यहां पे केस नंबर 4 कर देता हूं। केस नंबर 4 मान लेते हैं कि बैड डेट्स 2000, बैड डेट्स कितना है? तीसरे केस में अगर बैड डेट्स 2000 है तब हमारे पास अभी भी बच रहा है, कितना बच रहा है?
तीन हज़ार।
3000 बच रहा है। मैंने कहा एंड, या मैं 1000 कर देता हूं, ठीक है, कितने बच रहे हैं?
चार हज़ार।
4000 बच रहे हैं। मैंने कहा प्रोविजन ओहो, प्रोविजन दो परसेंट, कितने? दो परसेंट। अब सबसे पहले मैं दोबारा फ्रेश स्टार्ट कर देता हूं, इसको मिटा देता हूं मैं, आप मुझे जवाब देना भाई। सबसे पहले बैड डेट्स हुआ एक हज़ार, तैयारी थी पहले से? थी, हटाओ इसे हज़ार को पहले तो यहाँ से, यानी पुरानी तैयारी में से हमारे पास चार हज़ार रुपये तो और पड़े हैं। बैड डेट्स में माइनस कितने से हो गया? हज़ार, बचे कितने?
Ninety nine
निन्यानवे सौ, निन्यानवे हज़ार।
thousand.
निन्यानवे हज़ार का प्रोविजन टोटल कितना कह रहा है? इसका दो परसेंट निकालते हैं एक बार, कितना बनता है बताओ। दो परसेंट उन्नीस सौ अस्सी, ये तो कोई सन आ गया, तो उन्नीस सौ अस्सी रुपए, ठीक है ना, टोटल उन्नीस सौ अस्सी। पहले से कितना तैयारी है हमारे पास और टोटल कितना बनाना है? ये तो हमें मांगने की जरूरत नहीं, बच रहे हैं और, है ना, हमें और बच रहे हैं। कितने बच रहे हैं देखा जाए तो दो हजार बीस रुपए, दो हजार बीस रुपए बच रहे हैं, तो अब दो हजार बीस रुपए फायदा है।
Revaluation के क्रेडिट साइड।
क्या है? रिवैल्यूएशन में, रिवैल्यूएशन के बाई साइड में कितना चला जाएगा? दो हजार बीस रुपए। सिंपल सी बात है, यानी आपका प्रोविजन कम पड़ रहा है तो लॉस है, लेकिन प्रोविजन बनाना था, मान लेते हैं सिंपल मैंने बर्थडे का एग्जांपल लिया, आपके पॉकेट में चार हजार पेरेंट्स ने दिया, आप पार्टी वार्टी करके आए, उन्नीस सौ अस्सी खर्च करने, बाकी दे दो भाई वापस। <laughs> बाकी <laughs> ठीक है, तो उस केस के अंदर क्या है हमारा, इस केस में देखो फोकस क्या करते हैं, इस केस में हमारा फायदा है, कितने का फायदा है? दो हजार। यानी हमें जो पीएफडी रखना है, इस पीएफडी में से दो हजार बीस रुपए और घटा दो। क्यों घटा दे सर दो हजार बीस रुपए? क्योंकि ये हमें खर्च ही नहीं करना, यानी अल्टीमेटली मेरा पीएफडी में कितना आ जाएगा उन्नीस सौ अस्सी, और ये चला जाएगा रिवैल्यूएशन के क्रेडिट से। तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स कई बार डेबिट भी हो जाता है, कई बार क्रेडिट भी हो जाता है, और सिर्फ बैड डेट्स होता है ना तो बच्चे परेशान होते हैं। बैड डेट्स में कई बार रिवैल्यूएशन में जाता है नहीं, सर बोलते हैं, सर बच्चे बोलते हैं सर बैड डेट्स था आपने रिवैल्यूएशन में क्यों नहीं दिखाया, ये तो नुकसान है, आपने तो सुना समझाया हमें कि नुकसान क्या होता है, डेबिट, और बैड डेट्स तो नुकसान ही होता है। मैंने बोला हाँ भाई सही बात है, नुकसान होता है, लेकिन ये भी तो देखो इस नुकसान को तो आप पहले ही बुक कर चुके हो, तो दोबारा दिखाओगे तो डबलिंग हो जाएगा ना आपका। समझ में आई बात आपको? तो यानी सिंपल सा प्रोविजन पे ये केस होता है जो क्वेश्चन नंबर चौंतीस में है। आप क्वेश्चन नंबर चौंतीस को एक बार देख के बताइए कि कितना हमारा फायदा और कितना नुकसान है आपके थर्टी फोर। आज का जो एजेंडा है ना हमारा, वो क्वेश्चन थर्टी फोर ही करने का था। आह।